जी, राम कथा का आयोजन है और इस कथा में पंडित विजय कृष्ण जी पधारे हुए हैं और कथावाचक हैं। 18 जनवरी से ये कथा प्रारंभ है जो 24 जनवरी तक चलेगी। महाराज जी हमारे बीच में हैं। कथा अभी शुरू होने वाली है, लेकिन मैंने आपसे इजाज़त लिया है एक मिनट के लिए, क्योंकि अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि को लेकर जो विशाल मंदिर बन के तैयार है, जो 22 जनवरी को पूरा देश देखेगा। आइए बात करते हैं पंडित विजय कृष्ण जी से। सर, अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि और राम आ रहे हैं, बड़ा प्रचार प्रसार बहुत तेज़ी चल रहा है और भक्तिमय वातावरण के साथ दीप उत्सव का भी आयोजन होने जा रहा है। क्या संदेश होगा अयोध्या के लिए?
देखिए, हम मैं एक कथावाचक हूँ और मेरे लिए तो इतना भावुक क्षण है ये, इसका मैं वर्णन नहीं कर ये बहुत अद्भुत क्षण है। इस क्षण का वो वर्णन करने योग्य नहीं है। लाखों कार्यकर्ताओं का प्राण चला गया, उनकी आहुति, उनका जो ऐसे कार्यकर्ता जिन्होंने अपने माँ बाप परिवार का त्याग करके अपना संपूर्ण जीवन श्री राम जन्मभूमि आंदोलन के लिए दे दिया। महंत रामचंद्र दास परमहंस जी महाराज को हमने खो दिया, श्रद्धेय अशोक सिंघल जी को खो दिया। ऐसी महान विभूतियाँ जो इस दिन के लिए प्रतीक्षा कर रही थी, उनका जो ये इस अवसर पे आज होना बहुत ज़रूरी था, लेकिन काल के गति ने उनको उठा लिया। और काश वो भी होते तो वो देखते, और वो कोठारी बंधु, जिन कोठारी बंधुओं ने इसके लिए अपना संपूर्ण जीवन दिया। और मैं कथावाचक हूँ, उसी परमात्मा के नाम पर मेरा सब कुछ चल रहा है और अंत में उन्हीं में हम सबको विलीन हो जाना है। तो बस इतना ही कहूँगा कि अद्भुत क्षण है, अद्भुत। और आप सब के माध्यम से मैं समस्त अयोध्या वासियों को और पूरे देश को बस यही अपील करूँगा कि दीपावली से कम ना हो ये उत्सव। 22 जनवरी को जो उत्सव मनाया जा रहा है, ये 22 जनवरी का उत्सव जन्मभूमि द्वादशी के रूप में अगर मना लिया जाए इसको, और जब तक ये संसार ठीक से चल रहा है, 22 जनवरी पौष शुक्ल द्वादशी का जो समय है, इसको जन्मभूमि द्वादशी के रूप में मनाया जाए। बस मैं इतना कहूँगा। और दीपावली से भी बड़ा उत्सव हो, अब मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ।
भावुक हो गए महाराज जी। वास्तव में श्री राम जन्मभूमि विगत तीस सालों से जो सपना देखा था लोगों ने, वो आज सपना 22 जनवरी को साकार हो रहा है। दोस्तों, महाराज जी ने अपील किया है कि 22 जनवरी को सभी लोग अपने घर पे जहाँ भी जैसे भी दीप जैसा उत्सव मनाए, दीप उत्सव मनाए और घर घर दीप जलाएं। नमस्कार।